नमस्कार, Ek Mulakay में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। हर बार की तरह एक ऐसे अतिथि के साथ इस बार हम उपस्थित हुए हैं जो सबको मार्गदर्शन देते हैं, जिनका जीवन धर्म और आध्यात्म के लिए समर्पित है, जो सभी को एक ऐसा प्रकाश देते हैं जो सब ईश्वर की ओर उन्मुख होते चलते हैं। और हम सबके भी यही कामना रहती ही है कि हम अपने जीवन में अंधकार से प्रकाश की ओर चलें, अधर्म से धर्म की ओर चलें और जीवन हमारा संपूर्ण सफल हो। तो आइए ज़्यादा वक्त न लेते हुए मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ आज के हमारे विशिष्ट अतिथि जो हैं JagadguruSuryaachaarykrishnadeonand जी, जो कि द्वारका से हमारे बीच पधारे हुए हैं। बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है। हमारे सभी दर्शक आज अभिभूत हैं आपको यहाँ पा करके, क्योंकि सभी हमारा देश तो ऐसा देश है जहाँ धर्म और आध्यात्म की सरिता प्रवाहित होती रहती है। व्यक्तिगत प्रश्न से शुरू करना चाहूँगा, आपने इस धर्म और आध्यात्म के मार्ग को क्यों चुना?
आध्यात्मिक एक ऐसा सौंदर्य का गहना है जिसको हर मनुष्य के अंदर ये गहना पहनने की जरूरत है। ये गहना इतनी सप्त सुरों की मुरली से बना हुआ है और मुरली का प्यार हम अमृत बेला समय में अगर देखते हैं, सुनते हैं, तो जीवन का अंधकार पूरा दूर हो जाता है। ये अंधकार दूर होने का औचित्य मुझे कहाँ मिल सकता है? तो अमृत बेला में मिल सकता है।
बचपन से ही आप में एक रुचि थी आध्यात्म की ओर चलने की, या कोई विशेष इंसिडेंट हुआ आपने सोचा कि नहीं, धर्म और आध्यात्म ही श्रेयस्कर है?
मेरे दादाजी का नाम साधु था, तो मेरे दादा का नाम साधु था, तो मैंने एक दिन अपने पिताश्री से पूछा, ये साधु क्या होता है? तो उन्होंने कहा, साधु बहुत बड़े तपस्वी होते हैं, बहुत ऋषि मुनि होते हैं। और छः महीने के बाद मेरे दादा देव हो गए, इतना सुना के। तो मैंने मन में विचार किया, उन्होंने मुझे एक दिन शिवलिंग के पास ले गए थे एक गुफा में।
हम्म।
तो दादा जाते ही मुझे अंदर से प्रेरणा हुई, अब दादा गए, अब मुझे भी जाना चाहिए। और पिताश्री को मैंने बोला कि भाई ओम नमः शिवाय, हम चले। पिताजी ने थोड़ा सा अपना नाराजगी करते करते कहा कि ये आप चुप भी करोगे कि यही दादा के जैसा तुम साधु बनना जा, चाहता हो।
नाराजगी जाहिर की, जी।
तो मैंने कहा कि जीवन में जहाँ सत्य है, जहाँ प्रकाश है, वो मुझे देखने जाना है, मुझे साधु ही होना है।
हम्म,
और मैंने निकल गया, तीन साल का था। तो अपनी ऊर्जा को मैंने सोचा कि किसी और जगह नहीं, दादा ने जिस जगह मुझे ले गया था उसी शिवलिंग के पास मुझे जाना है,
हम्म, हम्म, वहां से आपकी यात्रा शुरू हो गई।
और वहाँ से मेरी यात्रा शुरू हुई।
बहुत सुंदर। कभी ऐसा लगा कि इस मार्ग को अपना करके मैंने गलत किया, मुझे सांसारिक जीवन जीना था, उस ओर एक आकर्षण, क्योंकि कहा जाता है कि संसार की जो माया है, चमक दमक है, मानव मन को तो आकर्षित कर ही लेता है। कभी ऐसा हुआ? व्यक्तिगत प्रश्न है, क्षमा चाहूंगा।
आपने बहुत अच्छा पूछा, आपने बहुत अच्छा पूछा।
<laughs> जी।
मैंने बचपन से ही हिमालय में साधना की, बर्फ और पेड़ों पे रह के मैंने दिन निकाला। और फिर कुछ समय के बाद मेरे गुरु महाराज हिमगिरी महाराज डेढ़ सौ साल के थे, तो उन्होंने कुछ ऐसी विद्या सिखाई थी और मेरे हाथ में साढ़े चार सौ पुरानी साल पुरानी मुरली दे दी। कहा कि ये मुरली का द्वारिका में बनेगा विश्व का पहला मुरली मंदिर।
हम्म, हम्म।
और उन्होंने एक स्लोगन बोला था, द्वारिका में बना विश्व का पहला मुरली मंदिर, आओ दर्शन करके पावन हो जाए सभी। तो मुझे वो गूंज रहा था, तो मेरा आकर्षण उस साधना से शुरू हुआ। और उसी समय उन्होंने मुझे सूर्य त्राटक करने का सिखाया।
हम्म।
बोले आप भगवान सूर्य को देखोगे। तो द्वारिका में एक मुरली मंदिर, विश्व का पहला मुरली मंदिर बना।
जी।
हमारे तेरह अखाड़ों से सबसे बड़ा अखाड़ा जूना अखाड़ा है। जूना अखाड़े ने मुझे जगतगुरु बना दिया।
हम्म, हम्म।
और कुछ क्षण जाने के बाद हमारे संतों को और शंकराचार्य जी को ऐसी प्रेरणा हुई कि अभी तक चार आचार्य है, देवीचार्य, गणेशाचार्य, भागवताचार्य और शंकराचार्य, पर पंचदेव के प्रमुख देव है सूर्यदेव।
हम्म, हम्म।
बोले सूर्याचार्य जी नहीं है।
हम्म।
तो प्रयागराज में ले जाए कुंभ के समय, माघी कुंभ के समय प्रयागराज में मुझे बुलाया गया।
जी, जी।
दो शंकराचार्य स्वामी अंजनी दास जो हमारे इस कार्य में ले जाने वाले वो एक थे, और कागड़ा पीठ के शंकराचार्य जी, ऐसे दो व्यक्ति ने मेरा परीक्षा किया सम, नदी में लेके संगम में जाके, और जगत गुरु आद्य सूर्याचार्य बना दिया।
हम्म, हम्म। जी, जी। बहुत सुंदर।
तो ये आद्य जगत गुरु सूर्याचार्य बनने से मेरा प्रवास तो ऐसा चलता रहा।
<laughs> जी, जी, जी। चलिए, आप सबको सूर्य की तरह प्रकाश दे रहे हैं, सबके जीवन में प्रकाश ला रहे हैं।
जी।
आ, लोगों के मन में एक भाव आता है, मैं संक्षेप में वो जानना चाहूँगा कि इतना धर्म और आध्यात्म का हमारे देश में प्रचार प्रसार है, इतने मंदिर हैं, मठ हैं, आप जैसे संत हैं, जगत गुरु हैं, फिर भी अनैतिकता, अत्याचार, अंधकार बढ़ता क्यों जा रहा है?
एक तो सही गाइडेंस करने वाले उनके पीछे कोई है ही नहीं। जितने भी संत हैं उनको एक ऐसा जगह चाहिए जो ज्ञान का प्रकाश दे, और ज्ञान का प्रकाश तब मिल सकता है जब कोई ऐसी संस्था, संगठन या कार्य करने वाली व्यक्ति हो। मैं भारत भर नहीं, देश विदेश में घुमा हूँ और उसका अनुभव मेरा ऐसा रहा कि एक दूसरे का एक दूसरा टांग खींचे, अपना कोई भार आभार है नहीं, अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाने वाले लोग ये अंधकार को दूर करने वाले है नहीं। और फिर ये अंधी यात्रा पर विश्व भर फैली है, पर विश्व में सनातन धर्म है और सनातन धर्म में परिवर्तन नहीं है।
हम्म।
अब परिवर्तन की ओर जाना है तो पर्याप्त व्यक्ति का ज्ञान चाहिए।
जी जी जी। एक मंच पर सभी आएं, इकट्ठे हों और एक सामूहिक प्रयास हो, उसके लिए एक ब्रह्मा कुमारीज ने एक सुंदर सा आयोजन किया जिसमें आपका भी आना हुआ।
जी
प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय सबको एक मंच पे ला करके एक प्रकाश की ओर ले चलने का जो कार्य कर रहा है, क्या कहेंगे इस विश्वविद्यालय के बारे में?
देखो, सबसे पहले मैं परमपिता ब्रह्मा जी को प्रणाम करता हूँ, फिर मेरी अष्ट माताओं को मैं प्रणाम करता हूँ, और फिर आज हम मेरी माँ रतन,
रतन मोहनी दादी जी।
मैं माँ को प्रणाम करता हूँ।
जी।
और सभी को मैं कहना चाहता हूँ कि माँ जो होती है वो सबसे पहली गुरु है। आज मैंने भी माँ को बोला, आप जरा मेरे सर पर हाथ रखो
हम्म।
तो मैं कुछ कार्य करूं।
<laughs>
क्या आप तो थक गई है। हमारे ब्रिज मोहन भाई ने बोला है
जी।
कि दादी अभी दो साल है तो सौ साल पूरे हो जाएंगे और जल्दी से हमारा युग बदलेगा। तो मैंने कहा फिर मैं पीछे रह के क्या करूं, माँ का बेटा बन, बन जाओ और कम से कम माँ का बेटा बनने के बाद मैं भी माँ के साथ साथ चला जाऊंगा तो फिर पुनरुत्थि करने में और सुवर्ण युग में मुझे कदम रखने की जगह मिल जाए।
तो यहाँ जो शिक्षाएं दी जा रही हैं, परमात्मा का जो परिचय दिया जा रहा है, आप क्या कहेंगे उस विषय में? क्या ये जन जन तक पहुँचे तो सभी प्रकाशित हो सकते हैं और सृष्टि स्वर्णिम हो सकता है, स्वर्ग बन सकता है?
अब मैं दर्शकों को कहना चाहूँगा।
जीवन में यदि अगर कोई मोक्ष नाम ढूंढे, यदि अगर हमको पुनर्जन्म की याद कराए, अगर हम आने वाले कल का स्वर्ण भारत देखना है तो घर घर के अंदर हम प्रजापिता ब्रह्म कुमारी विश्वविद्यालय का आदर्श लेने के लिए एक बार यहाँ आना चाहिए।
बहुत सुंदर।
घर घर से आना चाहिए। ऐसा कोई विश्व में घर न रहे जो यहाँ नहीं आया, ऐसा कोई मानव नहीं रहे जिनको यहाँ आने के लिए जगह न मिले। पूरा विश्व यहाँ आए और इस संस्था के अंदर आके विश्व का प्रकाश बने।
जी।
विश्व का प्र-, प्रकाश इसलिए बने कि आज विश्व में प्रकाश नहीं है, आज विश्व के अंदर अंधेरा है। अपना अपना स्वार्थ का रोटी सेकने का और दिया बंद कर देने का, चूल्हा बंद,
मेरा काम हो गया,
मेरा काम हो गया। लेकिन यह ऐसे नहीं है।
जी।
यह का भोजन सात्विक, विचार सात्विक, कर्म सात्विक, धर्म ज्ञान उससे बड़ा सात्विक, और फिर सात्विक सात्विक करते स्वर्गलोक का दर्शन भी सात्विक है।
जी।
वो यही हो सकता है, क्योंकि इसके लिए कोई साधना की जरूरत नहीं है।
जी। हम्म।
इसके लिए ध्यान की, योग की, योग विद्या की कोई जरूरत नहीं। इसमें एक ही लक्ष्य है कि तू एक है, तेरा सहारा एक है और मेरा अंधकार दूर होने का तू एक आधार है।
हम्म। बिल्कुल, बहुत सुंदर बात है कि सारा विश्व यहाँ आए, हर परिवार यहाँ आए और हर चीज़ यहाँ इतना श्रेयस्कर है, शुद्ध है, सात्विक है, तो सात्विकता को अपना के ही हम स्वर्ण युग ला सकते हैं। और वैसे सब यहाँ ना भी पहुँच पाएँ तो ये विश्वविद्यालय वैसे 140 देशों तक पहुँच गया है, तो अपने स्थानों पर भी सभी सेवा केंद्रों पर ज़रूर जाएं, क्योंकि ये तो एक सुंदर प्रकाश की बात है। एक बात मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हम मूल्यों की और अच्छी बातों को समझते हैं कि अच्छी बातें हैं, आप बहुत अच्छी अच्छी बातें लोगों तक पहुंचा रहे हैं, ब्रह्मा कुमारी अच्छी अच्छी बातें सब तक पहुंचा रही हैं, लोग अपने जीवन में उसे उतारें कैसे? कई बार वो अपने आप को सक्षम महसूस नहीं करते, कई बार वो बाह्य वातावरण के प्रभाव में ज़्यादा आ जाते हैं। यहाँ कौन सी चीज़ मदद करेगी?
सबसे बड़ी बात तो यह है।
कि अंधेरे से प्रकाश की ओर जाने का एक राजतंत्री मार्ग ये यहाँ है कि सौजन्य सा, सौजन्यशीलता और सौजन्य से सौभाग्य जो है ये यहाँ सीखने के लिए मिलता है। और यहाँ सीखी हुई चीज, यहाँ की जो शिक्षा है वो अपार ज्ञान की शिक्षा है। और इस शिक्षा का आज 140 देशों में प्रसार है। मैं तब बोलता हूँ कि पूरे विश्व में ही इसी तरह से प्रकाश पड़े, जिससे लोगों का अज्ञान, अंधकार, ईर्ष्या, घमंड, ये चीज जो है, यदि अगर इनके मार्गदर्शन से अगर लोग चले तो निश्चित इस देश का नहीं विश्व का उद्धार हो सकता है।
हम्म,
पर वो उद्धार होने के लिए मैंने मेरे अनुभव से सभी जगह में मैं यहाँ पर घुमा हूं,
जी।
किसी भी व्यक्ति के चेहरे में घमंड नहीं, किसी भी व्यक्ति के वाणी में घमंड नहीं, किसी भी व्यक्ति के शरीर पर कोई घमंड का श्वास नहीं, भास नहीं।
<laughs>
मैंने कॉलोनी पूरी घूम गई तो कहीं एक कचरा नहीं। अभी मैंने देखा ये 20,000 पब्लिक के अंदर एक टाशनी गिरे तो भी आवाज आवे, तो इतना साइलेंट ये कहीं हो ही नहीं सकता है। यहां आने के बाद अपने आप के अंदर एक शिस्त तैयार हो जाती है जिसका नाम है ज्ञान। वो ज्ञान जो मनुष्य को नहीं है, वो अज्ञान यहाँ दूर होता है। या अज्ञान दूर करने के लिए यदि अगर कोई चीज की शिक्षा चाहिए तो किसी ने देने की जरूरत नहीं। यहाँ पर, यहाँ तो देख के ही आदमी बदलना चाहिए। बाहर बदला हुआ जैसा हम ही लोग हैं।
मतलब सबका जीवन बदला हुआ। और सचमुच यदि व्यक्ति अपने जीवन से सिखाए तो ये सबसे बड़ी सीख है। उपदेश तो सभी देते हैं, कहते हैं उच्चारण से बड़ा आचरण है, और आचरण से यहाँ सभी लोग सीख रहे हैं। आप पहली बार यहाँ आए हैं ब्रह्मा कुमारी के हेडक्वार्टर्स में, आ, पहले आपने सुन रखा होगा, लेकिन जब आप यहाँ आए तो आपकी क्या अनुभूति रही, क्या फीलिंग रही कि मैं कहाँ आ गया हूँ, क्या फीलिंग थी व्यक्तिगत आपकी?
ऐसा है, मेरा व्यक्तिगत बात मैं कहता हूं, मैं जब हिमालय में रहा हूं जहां कोई नहीं है,
जी।
मैं जनता में रहा हूं, या मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ। मैंने अभी तक 26 कुंभ नहाया हूं, करोड़ों लोगों के बीच में रहा हूं,
जी।
पर मुझे कोई ना शांति है, ना कोई सीख है, ना कोई उसका अनुभव है। और यहाँ उसके अलग बरोबर अपोजिशन में इधर है। यहाँ मैं आया, देखा सभी लोग तो सुंदर है। अब शरीर से सुंदर होना नहीं, हम तो आंतरिक सुंदरता देखते हैं। आंतरिक सुंदरता ये है कि लोग हमसे जिस तरह से Om Shanti आइए, ये शालीनता है।
जी।
शालीनता के बाद हमारे मन में आया, बाहर तो ये नहीं मिलती है, या आते मिलती है। छोटी सी बात है, हमको थोड़ा गर्म जल पीने का आदत है।
जी।
हमने एक बार बोला भाई हमको ये टाइम में ये टाइम में हमको गर्म चाय लगती है, तो हमारे संगीता बहन ने कोई दिवस हमको सादा पानी भी नहीं दिया, गर्म पानी ही दिया।
<laughs>
मैंने ये नियम में कितना बांध रखा कि हम तो सोचे कि ये घर नहीं है, ये तो स्वर्ग है, क्योंकि ये कल्पना हम स्वर्ग में कर सकते हैं और मधुबन में हम ये स्वर्ग की जैसी
तो आपको मधुबन स्वर्ग का एक मॉडल लगा।
जी निश्चित लगा। और इस मॉडल में आने वाला हर मनुष्य को ये स्वर्ग ही लगेगा, क्योंकि स्वर्ग से कम ये चीज है नहीं। ध्यान वही है, साधना वही है, मुरली वही है।
जी।
अब इसमें कमी ही कुछ नहीं है। अब कमी है तो हमारे में है,
<laughs> उसे हमें निकालना है,
वो हमें निकालना है।
<laughs> जी जी।
अब उसका कोई यहाँ के शिक्षण लेगा तो उसकी ऑटोमेटिक निकल जाएगी।
बिल्कुल। तो यहाँ से जब आप जाएंगे तो सभी को यहाँ की कौन सी एक बात ज़रूर बताएंगे?
हम यहाँ से जाएंगे तो लोगों तक हम यही कहेंगे, जीवन का सार यदि अगर कुछ चाहिए तो एक बार मधुबन में जाके मुरली की धुन सुन ले, तेरा जीवन बदल जाएगा, तुझे स्वर्ग दर्शन होगा।
<laughs>
मुझे कहना है करके नहीं कह रहा हूं, ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव है कि ये स्वर्ग से कम नहीं है। तो मैं लोगों को यही कहूंगा कि एक बार आओ और दर्शन करके धन्य हो जाओ।
बहुत सुंदर। आ, इस बार पूरा देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। हमारे प्रधानमंत्री महोदय भी जन जन तक इस सुंदर उत्सव को ले चल रहे हैं और ब्रह्मा कुमारीज भी आज़ादी के अमृत महोत्सव से स्वर्णिम भारत की ओर इस प्रोजेक्ट को लेकर चल रहा है। लक्ष्य यही है कि हम उत्सव मना रहे हैं लेकिन अपने देश को स्वर्णिम युग की ओर, स्वर्णिम भारत की ओर ले चलें। तो आप हमारे सभी दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे कि सभी क्या करें कि हमारा देश स्वर्णिम बन जाए और ये जो उत्सव है सचमुच उत्सव बन जाए?
मेरे लाडले प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी, इनका कार्य ही ऐसा है जो स्वर्ण के जैसा चल रहा है और स्वर्णमय भारत जो उनकी कल्पना है, जो इस देश को उन्होंने ऐसे अलंकृत किया है और उसमें आप जैसी संस्था उनके सहयोग में है, तो सहयोग में परिवर्तन मुझे निश्चित दिखाई दे रहा है। विश्व को शांति का संदेश तो है ही है, लेकिन विश्व के सभी लोगों को भारत वास्तव में एक ऐसी मूर्ति है जिसका दर्शन करके मनुष्य धन्य हो जाएगा। और धन्यता तो मैं आप सभी को देता हूं कि आप माननीय प्रधानमंत्री जी की इस ऊंची कर्तृत्व को जो आप अलंकृत कर रहे हैं उनको, और उन्होंने इस कार्यक्रम को उद्घाटन भी किया,
जी।
ये इतना सौभाग्यशाली व्यक्ति है जिसके लिए जितना बोलूं उतना कम है। और उतना ही अपनी संस्था के लिए भी मैं बोलता हूं कि अपनी संस्था वहां पर इतना अच्छा कार्य उनके सामने रखा है, जो नरेंद्र भाई को खुद को ऐसा लगता है कि जो रचना हम रचे उससे ज्यादा तो रचना ब्रह्मा कुमारी की इस संस्था ने किया है।
देश हमारा है, इसे हम सबको मिलकर के सजाना है, संवारना है, स्वर्णिम बनाना है। और सचमुच आपने बहुत ही अपने दिल के उद्गार हमारे सभी दर्शकों के सम्मुख रखा है। सभी आज बहुत प्रेरित हुए हैं आपसे और आपके शब्दों को ज़रूर अमल में लाएंगे, अपने जीवन को श्रेष्ठ बनाएंगे और स्वर्णिम भारत बनाएंगे। आप यहाँ आए, हम सबके साथ मिले, अपना आशीष दिया, उसके लिए दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Om Shanti.
Om Shanti. Jagadguru Suryaachaary जी, कितने सुंदर शब्दों में उन्होंने अपने अनुभवों को हम सबके सम्मुख रखा है। और बातें तो बहुत सारी रही हैं, लेकिन अंतिम बात मैं आप सबके सम्मुख पुनः रखना चाहूँगा। हम उत्सव मना रहे हैं आज़ादी का, लेकिन सचमुच चिंतन करना है कि इस उत्सव को हम सचमुच संपूर्ण उत्सव कैसे बनाएं। और ये तभी होगा, व्यक्तिगत मेरा मानना ऐसा है, विश्वविद्यालय का मानना ऐसा है, कि जब हम अपने देश को स्वर्णिम बना दें। हम सब मिलकर के एक सुंदर प्रयास करें, श्रेष्ठ प्रयास करें, अपनी तरफ से जो बेहतर से बेहतर हो सकता है वो कोशिश करें कि हम अपने जीवन में श्रेष्ठता को अपनाकर, सात्विकता को अपनाकर, अध्यात्म को अपनाकर, जिसके कारण हमारा देश जाना जाता है, आध्यात्मिक गुरु रहा है, उसे अपनाकर क्यों ना हम अपने देश को पुनः आध्यात्मिक गुरु बनाएं, शिखर की ओर ले चलें और स्वर्णिम बनाएं। यही आप सबसे हमारी कामना है और जगत गुरु जी भी यही कामना हम सबसे रखेंगे।
तो पुनः मुलाकात होगी जल्द ही आप सबसे। नमस्कार।